नमस्कार मित्रों, मैं Acharya Nimmi Arora आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने इस YouTube channel पर। मित्रों, आज एक बहुत ही विशेष कुंडली की चर्चा मैं करने जा रही हूँ और आजकल इनका बहुत नाम है। आप शायद समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ। बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री, इनकी कुंडली पर आज मैं कुछ कुंडली को देखकर समझने की कोशिश करेंगे कि ऐसा क्या है उनमें कि उनके इतने व्यूवर्स इतनी जल्दी बढ़ गए। क्या वो सच में चमत्कारी बाबा हैं या क्या है, उनकी कुंडली ये क्या कहती है। और ये कुंडली मैंने गूगल सर्च पर डेट ऑफ बर्थ निकाल कर बनाई है, तो मेरा सोर्स ऑफ चार्ट जो है वह गूगल है। तो मित्रों, आइए आज बात करते हैं सीधा सीधा श्री बागेश्वर धाम के जो संत हैं, बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री, उनकी कुंडली का विश्लेषण करते हैं और स्पेशल मैं उनके आज स्पिरिचुअल चार्ट को भी देखूंगी कि ये चार्ट क्या कहता है, उनकी sprituality कितनी है, कितना धर्म के प्रति उनका लगाव है। उससे पहले फिर से एक बार आपको याद दिला दूं, 30 अप्रैल 2023 रविवार कनॉट प्लेस में एक सेमिनार आयोजन होने जा रहा है और ये दिल्ली वालों के लिए विशेष उत्सव का समय है कि वो लाइव श्री वीपी गोयल जी से मिल सकते हैं, उन्हें सुन सकते हैं और उनके द्वारा बताए ज्ञान का लाभ आप सामने बैठकर उनसे ब्लेसिंग ले सकते हैं। तो मित्रों, केवल 1500 रुपए फी है, जिसमें लंच और चाय भी शामिल है। सुबह 10 बजे से शाम के 5 बजे तक ये सेमिनार है और आप में से जो भी इसमें शामिल होना चाहते हैं अपनी सीट जल्द से जल्दी रिजर्व करा लें, क्योंकि हमें आसानी होगी कितने लोगों के लिए हमें इंतजाम करना है, उस इंतजाम के लिए हमें बहुत पहले एक टाइम चाहिए होता है। तो आप कोशिश करें हमें फरवरी के एंड तक अपना जवाब दे दें।
जी मित्रों, तो धीरेन्द्र शास्त्री की जन्म कुंडली जो मैंने गूगल पर ली है, 4 जुलाई 1996 का इनका बर्थ है और शाम के 2 बजे जन्म समय, गढ़ा मध्य प्रदेश। गढ़ा वर्ड मैंने उनके मुंह से ही सुना है, जो टीवी पर उनके किसी प्रोग्राम में उन्होंने अपने जन्म स्थान के बारे में बताया, मध्य प्रदेश गढ़ा छतरपुर। तो ये मैंने वहां से निकाला है। तुला लगन की कुंडली है और लग्नेश शुक्र है। लग्नेश और सप्तमेश मंगल एक साथ अष्टम भाव में और अष्टमेश बली है। यहाँ पे द्वितीय भाव को मंगल देखने से द्वितीय भाव भी बली है। मंगल अपने दूसरे भाव को देख रहा है, यानी इनका परिवार भी बल इनको दे रहा है। परिवार से भी छिपा हुआ बल मिल रहा है। अब छिपा हुआ बल क्यों? क्योंकि यहाँ वृश्चिक राशि इनके द्वितीय भाव में है। तीसरे भाव में जुपिटर वक्री अवस्था में है, किंतु स्वराशि है और काल पुरुष की धर्म की राशि है। गुरु यहाँ स्वयं बैठकर धर्म भाव को देख रहा है। तो हम ये कहेंगे इनका पराक्रम भाव, जो धर्म के लिए पराक्रम ये कर रहे हैं, जो धर्म के लिए पराक्रम कर रहे हैं, क्योंकि पराक्रम भाव में धनु राशि है, धर्म की राशि है, गुरु वहां स्थित है, तो वो पराक्रम भी बली है। गुरु का पराक्रम क्या है? गुरु से संबंधित शिक्षा, गुरु से संबंधित कार्य, जो ये आजकल अपना स्पीच दे रहे हैं वह गुरु से रिलेटेड कार्य है और वो इनका इस वक्त प्रबल है, वक्री है, यानी कहीं ना कहीं कुछ ऐसा बोल जाते हैं जो मीडिया में आता है और यह भाव मीडिया भी है, तीसरा भाव मीडिया है और सामने उनके सूर्य और बुध स्वराशि के बैठे हैं। बुध मिथुन के यहाँ बैठे हैं, सूर्य के साथ है। तो डेफिनेटली एक बात तो तय है कि हाँ, ईश्वर से ये अपनी बातें कहते होंगे। जिस किसी का भी बुध धर्म भाव में होगा, आप स्वयं देख सकते हैं अपने चार्ट में, किसी भी राशि का हो, केवल बुध का बैठना ही धर्म भाव में यह कहता है कि व्यक्ति ईश्वर से अपने मन की बात कहता है। तो यहाँ पे बुध जो बैठा है वो नवम भाव में सूर्य के साथ, सूर्य लाभ का स्वामी है, यानी लाभ के लिए ये जो बातें ईश्वर को कहते हैं, मिथुन राशि वाणी की राशि यहाँ बैठी है, तो ईश्वर से ये बातें अवश्य करते हैं लाभ की। राजा वहां पर बैठा है सूर्य और सामने गुरु बैठा है जो काल पुरुष की धनु राशि, यानी यह कुंडली पलट गई और जो तत्व नीचे की तरफ थे वो ऊपर आ गए, पैर इनके ऊपर और सर नीचे, तुला लगन, पैर ऊपर और सर नीचे, सर मेष राशि नीचे की तरफ आ गई। अब बुद्धि धर्म की तरफ लाभ के लिए कितना चलती है वो मैं अभी लोगों को दिख रहा है कि वो दूसरों को भी लाभ देने की कोशिश कर रहे हैं, परंतु पहले मुझे लाभ मिले। लग्नेश अष्टम में होने का अर्थ है छिपा हुआ धन, क्योंकि मंगल भी परिवार का धन, परिवार सब छिपा हुआ यहाँ आ गया, सब अष्टम में आ गया। और काल पुरुष का लग्नेश सप्तमेश भी अष्टम में, यानी इनका जो संबंध भी किसी से होगा वह भी छिपा हुआ ही होगा। अभी तक है या नहीं है मैं ये बात नहीं कह रही, ये याद रखिएगा, क्योंकि जो इनके समर्थक हैं उन्हें हो सकता है मेरी कुछ बातों का बुरा लगे, लेकिन मैं एक प्योर कुंडली का विश्लेषण कर रही हूं और कुंडली विश्लेषण केवल जन्म कुंडली के समय और डेट ऑफ बर्थ के आधार पर ही मैं बोल रही हूँ। चंद्रमा इनका पंचम में है, शनि की राशि में, कुंभ राशि में। कुंभ राशि वह घड़ा पानी का जो अपने ही पैरों पर पानी गिराता है, यानी मन पहले अपने लिए इच्छा ज्यादा रखता है। मन इंटेलिजेंट है क्योंकि मन का कारक जो चंद्रमा है, मानसिकता है, बुद्धि के घर में गई जहां से बुद्धि एग्जीक्यूट होती है। इंटेलिजेंट बुद्धि मन से ही इनकी बुद्धि जो निकलती है वही बातें ये मानसिकता के आधार पर आगे बोलते हैं। मन क्या है? मन कर्म का स्वामी है, कुंडली के दशम भाव का स्वामी है और वहां से अष्टम है। बहुत ध्यान देने वाली बात है। लग्नेश अष्टम में है, सप्तमेश अष्टम में है, द्वितीयेश अष्टम में है, चतुर्थेश अष्टम में, जो कि छठे भाव में बैठकर अष्टम को देख रहा है। पंचमेश छठे भाव से शनि बैठकर अष्टम को देख रहा है, शनि केतु के साथ है और शनि गुरु की ही राशि में बैठा है, गुरु को देख रहा है। यानी इस शनि में गुरु के पूरे गुण समा गए।
गुरु के पूरे गुण हैं, केतु के साथ है और यह है आपके कामकाज, रोग रिपुरिन कंपटीशन के भाव में है। शनि छठे भाव में बैठकर तीन छ तीन छ आठ बारह इन सभी त्रिशराया भावों को एक्टिवेट कर रहा है। गुरु की राशि में बैठकर गुरु को और गुरु की दूसरी राशि को भी देख रहा है। तो गुरु से इनका संबंध नाता पूर्व जन्म का है, यानी रोग रिपु ऋण जो इन्हें चुकाने हैं अपने गुरु के चुकाने हैं, ये यहाँ दिखता है। शनि पंचमेश पूर्व जन्म के कर्मों का स्वामी, इस जन्म के रोग रिपु ऋण के भाव में, यानी इनका गुरु से जो नाता है पिछले जन्म का नाता है और इन्हें उनके ऋण चुकाने हैं गुरु बनकर या चेलों को शिक्षा देकर। ये अगर स्कूल वगैरह खोलते हैं, शिक्षा के कार्य करते हैं, तो इनकी गुरु की पदवी और ऊपर उठ जाएगी और इन्हें बहुत सम्मान दिलाएगी। ये इनका चार्ट बता रहा है। अब आते हैं इनके चंद्र कुंडली या विंशोत्तरी दशा पर। इस समय जन्म इनका हुआ मंगल की दशा में, लेकिन केवल इनको एक साल की मिली, 1996 का बर्थ है और 97 से इनके राहु की दशा शुरू हो गई। 18 साल इनकी लाइफ के राहु की दशा में, और राहु इनका 12वें भाव में और बुध की राशि में, जो बुध धर्म के भाव में बैठा है, वहां से 410 एक्सिस का संबंध है। यानी बचपन से ही कहीं ना कहीं धर्म से रिलेटेड कार्यों से प्रोफेशनली कार्य करना, ये इनकी नियति रही है, क्योंकि बारहवां भाव आश्रम भी है और आश्रम का स्वामी धर्म भाव में आश्रम से दशम में, यानी आश्रम को एक प्रोफेशन रूप में यूज करना, एक आपने अपने कार्य के लिए, कर्म के लिए इस्तेमाल करना, ये राहु ने इनके बचपन से ही उस नियति को इनके मन में डाला और इनकी वाणी से ऐसी बातें निकली। और राहु का समय था तो ये जो जैसा कि बताया जाता है या मैंने सुना है कि ये बहुत शरारती रहे हैं और स्कूल में भी बहुत कम टिकते थे, तो ये राहु ने अपना कमाल 18 साल में दिखाया, जो इनकी एजुकेशन को कंप्लीट नहीं होने दिया और एजुकेशन में इन्हें प्रॉपरली पूरी तरीके से वो ज्ञान नहीं दिया जो एजुकेशनल ज्ञान, वो ज्ञान बहुत कम मिला।
अब राहु के बाद शुरू हुई गुरु की दशा जो 2015 से थी। 2015 से इन्होंने अपने लिए कुछ ऐसा प्रचार करना शुरू किया होगा, क्योंकि मीडिया भाव में गुरु बैठा है कि ये शिक्षा या इनको एक भगवान की कृपा है, क्योंकि सामने सूर्य और बुध है। और जब बृहस्पति में केतु 2022 या बृहस्पति में बुध 2020, अगस्त 2020 से लोगों ने इन्हें मानना शुरू किया होगा, तब इनकी बढ़ोतरी जो जिस काम में ये आगे बढ़ना चाहते थे वहां गुरु ने इन्हें सफलता दी। क्यों? क्योंकि गुरु जो है वो सप्तम भाव को भी देख रहा है, लाभ भाव को भी देख रहा है। सप्तम भाव पद प्राप्ति है और गुरु से छठे में पद प्राप्ति का स्वामी बैठा है, और साथ ही वो धन का, जो कि वहां से बारवां है, खर्च का स्वामी भी है, और गुरु लाभ के स्वामी सूर्य को भी देख रहा है। सूर्य जो कि इसके लाभ का स्वामी गुरु से दृष्ट, यानी इन्हें गुरु में बुध की दशा में ही लाभ मिलना शुरू हो गया होगा। गुरु से दशमेश भी बुध है, गुरु से सप्तमेश भी बुध है, और यहाँ से इन्हें पद प्राप्ति, गुरु की एक महिमा, एक संबंध इनका जुड़ना शुरू हुआ होगा, और इस कार्य से इन्हें लाभ भी मिलना शुरू हुआ। अब देखें विंशोत्तरी के बाद योगिनी दशा क्या कहती है। योगिनी दशा यानी इनका जन्म पहले ही पिंगला की दशा में हुआ, क्योंकि धान्या नक्षत्र है। देन उसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र के बाद इनका शतभिषा नक्षत्र आया, वो भी राहु का, यानी एक साल की जो धनिष्ठा मिली। यहाँ भी धान्या की दशा 1996 में जब ये पैदा हुआ उसके कुछ समय बाद ही मिल गई, जो कि नक्षत्र स्वामी शतभिषा का राहु था। यहाँ भी राहु का असर इनकी लाइफ में शुरू से रहा। और राहु अगर आप देखें चंद्रमा से अष्टम है, चंद्रमा से अष्टम है, लग्नेश शनि का अष्टम से संबंध है, शनि अष्टम भाव को देख रहा है, लग्नेश है, और बुध जो अष्टमेश है पंचम भाव में स्वराशि, इंटेलिजेंसी फिर बढ़ गई सूर्य बुध के साथ। यहाँ पे योगनी दशा ये बताती है कि इनकी इंटेलिजेंसी फिर बढ़ गई। राहु राहु आपकी कुंडली में आपके पूर्व जन्म की इच्छाओं को लेके आता है और राहु दादा दादी का कारक है। तो इन्हें जो शिक्षा मिली बचपन से ही वह अपने दादा की मिली। अपने दादा जो ये कहते हैं कि बहुत बड़े ज्ञानी थे, उनसे इन्हें मिली और वो कुंडली में दिखता है। अब इनका सुख भाव देखे बचपन से तो शुक्र स्वराशि है, मंगल के साथ है और कर्म के स्वामी के साथ है, यानी मानसिक रूप से ये प्रोफेशनली आराम भी चाहते हैं, सुख भी चाहते हैं और बिना मेहनत अधिक किए धन की प्राप्ति भी चाहते। कैसे? क्योंकि धन का स्वामी यहाँ फिर देखें तो लाभ भाव में है, गुरु लाभ भाव में है और शनि धन के भाव में बैठकर लाभ भाव को देख रहा है। तो मित्रों यहाँ अगर आप देखें तो शनि का संबंध गुरु से बनना ये एक गंभीरता तो इन्हें देता है, किंतु लग्न में चंद्रमा का होना अभी चंचलता दे रहा है। अब अगर आज की डेट में देखें इनकी कौन सी दशा चल रही है, तो आज की डेट में इनकी संकटा की दशा है। संकटा जो राहु केतु एक्सिस की है, 2021 से चल रही है। यहाँ भी राहु का संबंध आ गया और राहु क्योंकि बुध की राशि में बैठा है, अष्टम में बैठा है, अष्टम में बैठ के वहां से चौथे घर का स्वामी बृहस्पति इन्हें घर बैठे या अपने ही स्थान पर बैठकर सुख दे रहा है। चार साल तक यह राहु कन्या में होगा और चार साल बाद यह राहु तुला से देखेंगे, क्योंकि शतभिषा नक्षत्र, मृगशिरा नक्षत्र आपका चार साल कन्या में और चार साल आपका दो चरण तुला में जाते हैं। जब वह तुला में होगा तो वहां से आप नक्षत्र स्वामी जो मृगशिरा का है मंगल, उसे देखें। चार साल बाद मंगल को देखें तो तुला से मंगल अष्टम में है और ये टाइम इनके कर्म के लिए कुछ परेशानी देने वाला है। जो सवाल आज उठ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे मंगल और शुक्र देखे एक साथ है। धन के लिए यहाँ से द्वितीय भाव का स्वामी तुला से मंगल वृश्चिक राशि, धन जो छिपा हुआ धन क्योंकि वृश्चिक राशि है और लग्नेश भी शुक्र होगा, एक साथ यहाँ से अष्टम में है, तो यहाँ इनके धन के ऊपर सवाल उठेंगे, कुछ छिपा हुआ धन बाहर निकल के आ सकता है। ये एक वार्निंग है, यानी अभी 2021, 22, 23 और 24 राहु में जुपिटर यानी संकटा में धान्या या संकटा में ब्राह्मरी, जनवरी 25 या मई 2024 से इनके लिए धन के संबंध से प्रश्न उठने शुरू हो जाएंगे और ये कुछ संकट में भी आ सकते हैं। अब संकटा के बाद मित्रों मंगला की दशा है, तो मंगला भी अगर आप देखें तो वह भी कन्या की है। तुला से देखें तो चंद्रमा पंचम में है, अच्छा है, लेकिन यहाँ पे नक्षत्र भी देखना पड़ेगा, वह राहु है और तुला से राहु बारहवें है। हो सकता है ये किसी विदेश यात्रा पे जाए, यानी 2029 जो समय है ये इनके अपने देश से बाहर भागने का समय। मैं भागना कहूं या विदेश यात्रा कहूं, आ, लेकिन ये समय थोड़ा सा कष्टकारी हो सकता है, क्योंकि तुला के विशाखा की दशा भी जो होगी वह बृहस्पति की होगी और बृहस्पति वक्री है और तुला से तीसरे भाव में है। लेकिन भाग्य फिर भी इनका प्रबल रहेगा, क्योंकि तुला से बुध भाग्य हो जाएगा और स्वराशि सूर्य के साथ होगा। यानी ये भी हो सकता है कि ये अपने प्रवचन देने विदेशों में जाएं उस वक्त, या अपने कुछ ऐसे कार्यों से छिपने के लिए ये विदेश जाए, लेकिन समय थोड़ा भारी अवश्य रहेगा, क्योंकि इनकी दशा जो राहु के बाद जो अभी 2021 से योगिनी चल रही है मंगला की होगी। अगर मैं विंशोत्तरी दशा देखूं तो बृहस्पति के बाद 2031 में शनि की दशा होगी और शनि इनके पूर्व जन्म के कर्मों का स्वामी होकर रोग रिपुरिन में बैठा है। जो गुरु के प्रति इन्होंने कर्ज चुकाने हैं, वो कर्ज चुकाने का समय आएगा तो इन्हें सावधान रहने की जरूरत है। शनि की मिड साढ़े साती इनके ऊपर चल रही है, तो बहुत सावधानी से अपनी भाषा पर कंट्रोल रखते हुए इन्हें अपने गुरु के कार्यों को पूरा करना है, क्योंकि गुरु के साथ इनका संबंध तो है पिछले जन्म का, और राहु ने भी यह संबंध बनाया हुआ है अष्टम में भी बैठकर योगिनी से, जो पूर्व जन्म से दादा से मिला है, और धर्म भाव से संबंध राहु के स्वामी का होने से। किंतु अगर ये अपनी भाषा पर कंट्रोल नहीं करते हैं तो यह पदवी इन्हें डी ग्रेड भी दिला सकती, नीचे भी ला सकती है। और शनि कर्मों का फल देगा, पिछले जन्म का भी और इस जन्म के रोग रिपु ऋण का भी स्वामी होकर कुछ ना कुछ दंड अवश्य देगा।
अब आते हैं जो मैंने कहा स्पिरिचुअल प्रोग्रेस इनकी देखें तो धर्म त्रिकोण के स्वामी एक पांच नौ की राशि इनकी धर्म त्रिकोण में बन रही है, लगन में बन रही है। धर्म त्रिकोण का स्वामी गुरु धर्म भाव में सूर्य के साथ, लेकिन राहु केतु एक्सिस में भी है और शनि पंचम में नीच का है, उसका नीचेश मंगल चंद्रमा के साथ बुध के साथ धर्म को देखता है। तो धर्म से संबंध होते हुए भी अगर हम देखें तो धर्म का यानी स्पिरिचुअल प्रोग्रेस में कर्मा क्या है? कर्मा बुध है और पद प्राप्ति भी स्पिरिचुअल प्रोग्रेस में बुध है, जो मंगल के साथ है, शनि की राशि में चंद्रमा के साथ है। ये इसे चमक तो देती है लेकिन वाणी दोष भी दे रही है। मंगल और बुध दोनों एक दूसरे के शत्रु हैं, धर्म को देख रहे हैं। वाणी दोष जो इनका यहाँ पे लगता है और बुध के साथ यदि चंद्रमा हो तो एक कलंक भी लगता है, वो भी मंगल साथ में हो तो वह कलंक अवश्य लगाता है। तो यहाँ भी मैं कहूंगी इन्हें सावधान रहने की बहुत आवश्यकता है। अब देखते हैं मोक्ष त्रिकोण की राशि, यानी धर्म त्रिकोण के बाद मोक्ष त्रिकोण देखा जाए स्पिरिचुअल प्रोग्रेस में, तो चार आठ बारह की राशियों में बारहवें भाव में शुक्र बैठा है। शुक्र का बारहवें भाव में होना और वो भी स्पिरिचुअल प्रोग्रेस के चार्ट में होना, ये थोड़ा सा इनके चरित्र पर भी संदेह दिखाता है कि इन्हें बहुत ही सावधान रहना चाहिए, ऐसे कृत्यों में ना पड़े जहां से इनके ऊपर कलंक लग सकता है। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखें तो धन भाव की राशि शनि नीच की होके धन भाव को देख रही है, शनि तृतीय भाव दृष्टि से सप्तम भाव को देख रहे हैं, लाभ भाव को देख रहे हैं, और लाभेश जो कि शनि का उच्चेश है वो शनि से अष्टम में बैठा है। तो ये स्पिरिचुअल प्रोग्रेस जो है वो शुक्र के कारण थोड़ा सा अड़चन दे रही। मित्रों, हमारा चतुर्थांश वेबिनार 12 मार्च से शुरू हो रहा है, जिसमें आप भाग्य चिंता, स्थायी संपत्ति, संपत्ति से सुख और कष्ट, आपकी संपत्ति कब होगी, एक से अधिक होगी या कम होगी, विदेश में निवास, स्थायी निवास, अस्थायी निवास, कब जाना होगा विदेश, आप विदेश किस प्रकार से जाएंगे, और वाहन के सुख या दुख, इसके बारे में आपको श्री वीपी गोयल जी चार क्लासें प्रत्येक रविवार को देंगे, तो आप इसमें जरूर शामिल होइए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो या इस वीडियो से संबंधित कोई सवाल हो तो आप मुझे अवश्य बताएं। मैं कोशिश करती हूं कि आपके प्रश्नों के उत्तर दे सकूं और आपको समझा सकूं। अगर मेरे विश्लेषण से किसी की भावना को हानि पहुंची हो तो उसके लिए मैं माफी चाहती हूं। फिर भी मेरा एक जस्ट ये एक कोशिश है कि हम अगर कुंडली एनालिसिस करते हैं, अब तक बड़े-बड़े संतों की एनालिसिस कर चुके हैं, बड़े ऋषि मुनियों की करते हैं और जो नामी लोग हैं उनकी करते हैं, तो जो लोग अभी नाम कमा रहे हैं आगे जाके कैसे रहेंगे? क्योंकि हमने देखा अपने जीवन में कि बहुत से ऐसे ऋषि आए जिनका नाम बाद में बहुत बदनाम हुआ और हम लोग बहुत आहत हुए जो उनके संत बने थे, यानी उनके अनुयायी बने थे। तो हमें अब थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है, इसलिए ये एक विशेष एनालिसिस था। आशा करती हूँ आपको पसंद आएगा और आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे, अपना प्यार बांटते रहेंगे। इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.